हलो बच्चों मैं निवा मिश्रा बिर्लेंटिकेन्वियाफ लेर्णिंग्स है और आज मैं फिर कुस कोशन्स के साथ आप लोगों के सामने हूँ और आप इसको मोटाउन करो, समझो, याद करो ताकि जादा से जादा स्कूर आप एक्जाम में मार्क्स को कर सको आज मैं बताऊंगी कि हमारे कंस्टिटूशन में संबिधान में जो सिक्षा से समंदित अनुशेद आया है और साथ में किस इसवी में, किस एयर में कौन सा कमिशन बना उसके बारे में बता रही हूँ तो आप लोग ध्यान से सुनो, नोट डाउन करो और शम्जो याद करो इसको लिसन केरफुली, नोट डाउन और लर्ण इट प्रोपरली तो स्कूर गुड मार्क्स इन एक्जाम ओके, लेट्स बेगिन चलो, तो सबसे पहला है कि नेसुल्ग सिख्षा, जो अनिवार सिख्षा मौलिक अधिकार की रूप में दिया गया नेसुल्ग अनिवार्ज photographers वो किस अनुष्षेद में है 21a, 21a जो अनुष्षेद है उसमें ये दिया गया है कि नेशुल्क और अनिवार्ज शिक्षा होना चाहिए मौलिक अधिकार के रूप में नेक्स शिक्षा के द्रिस्टी में सभी समान है ये किस अनुशेद में कहा गया है अनुषेद 29-2 में एअगे बढ़े अगला है अलफ शंक्यकों को सिक्षव्स संस्था अस्थापित करने का अधिकार मतलब मानियर्टी में उनको师 शुक्षा संस्था अस्थापित करने का अधिकार किस अनुशेद में मिला है अनुशेद 31 यानि अनुशेद 31 में, clear, अगला है निडवल बर्ग जैसे SC ST का जो सैक्चिक और आर्थिक अधिकारों की रक्षा करना, किस अनुशेद में कहा गया है, यह है अनुशेद 46 में, एक्ट 46 में, clear, अगला है संग की राजभासा हिंदी वर लिपी देवनागरी होगी, लिपी देवनागरी और राजभासा हिंदी, यह किस अनुशेद में कहा गया है, यह 3431 यानि 343 एक्ट के वन जो है, पहला जो है भाग उसमें कहा गया है, clear, अगला है कि माता-पिता का मूल करतब्य की वह अपने 6-14 बर्स के बच्चे को स्कूल भेजेंगे, यह किस अनुशेद में कहा गया है, माता-पिता का मूल करतब्य की वह अपने 6-14 बर्स के बच्चे को स्कूल भेजेंगे, यानि बाल मजदूरी करवाना अपराद है, तो यह किस अनुशेद में कहा गया कि मावाप अपने 6-14 साल के बच्चे को स्कूल भेजेंगे, वह है अनुशेद 51A में, किसमें हैं? अनुशेद 51A, अगला है MDM की सुरवात कि कब हुई? तो यह 15 अगस 1995 में, अगला है स्काउटिंग के संगस्थापक के ने, कौन है? स्काउटिंग होता है, उसके संगस्थापर, फांडर किसको कहा जाता है? वेडिन वाविल को, वेडिन वाविल को, क्लियर अगला है कोठारी कमिशन, जो आया था सिक्षा के लिए, वो किस छेतर में काम करता है, किस के लिए? तो प्रात्मिक, मादेमिक वो उच्छा के लिए कोठारी कमिशन बनाये गया था गटित किया गया था अगला है प्रोड सिक्षा किसका हिस्सा है प्रोड सिक्षा किसका हिस्सा है तो ये प्रात्मिक और प्रोड शिक्षा के लिए निर्धारित किया गया तो 15 से 35 से उम्रे में जो शिक्षा दी जाएगी उसको प्रोड शिक्षा करा गया अगला है कि एक पैटर्न आया जो हमारी एजुकेशन सिस्टम है उसमें एक पैटर्न आया वह था 10 प्लिस टू प्लिस ठी यह को सिन एक्जाम में यह सबिए आर्मीं के लिए कहीन गार्शाइंग और methodology से questions आते ही हैं तो वहां यह आपको बहुत काम देगा यह सब्सक्राइब तो अभी मैं बता रहे थी कि 10 प्लेस 2 प्लेस 3 का pattern किस commission के द्वारे दिया गया तो यह कोठारी commission के द्वारे दिया गया और यह रास्ट्रे सिक्षानीद जो कोठारी commission है यह रास्ट्रे सिक्षानीद जो 1968 में आया था उसके द्यारा दिया गया आगे हैं कि एक आया था operation blackboard operation blackboard यह किसके लिए था तो कक्षा 1 से 5 के लिए operation blackboard किसके लिए चुलाए गया कक्षा 1 to 5 के लिए और उसके आगे सबसे पहले one to 5 के लिए सुरू किया गया और बाद में उसमें six to eight को कर दिया गया six to eight को भी उसमें एड किया गया किसमें operation blackboard में खुले विश्विद्याले की सबसे पहले शुरुवात कहां की गई जो ओपन इंवस्ट्रीज है वो सबसे पहले कहां सुरू हुआ तो यह ब्रितन में सुरू हुआ सबसे पहले और ग्यान दर्शन चानल की सुरुवात कहां तो यह 26 जनवरी 2000 में हुआ अगला पहला भारत का खुला बिश्विद्याले ओपन इंवस्ट्री कौन सा है तो यह आंद्र ओपन इंवस्ट्री है आंद्र खुला बिश्विद्याले अगला है उट डिस्पैच जिसको सिक्षा का मैगना कार्टा कहते हैं यानि एजुकेश करहा निएंटर स्राइस सिच्षा को मैकेच कार्टा मैं यह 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 अग्या है। फाजिश्रियाले अगला है हन्टर क्मिशन आ जाती में, clear, next, sergeant plan कब आया, sergeant plan, यह 1944 में आया, अगला है, all India council for technical education, जिसको short form में AICTE कहते है, all India council for technical education, जो November 1945 में आया था, AICTE कब आया, 1945 में, clear, next, राधा कृष्ण आयो, जिसको विश्विद्यालय आयो भी कहते है, वो कब आया, 1948 तो 49 में, राधा कृष्ण आयो कब आया, 1948 तो 49, next, मुदालियर आयोग है, जो माधमिक सिख्षा, आयोग के भी नाम से जाना जाता है, यह कब सुरू हुआ, तो 1952 तो 1953, मुदालियर आयोग, clear, next, बहुत देश्य स्कूल खोलने का सुझाव कहां से आया, तो यह मुदालियर आयोग के द्वारा दिया गया, क्या था इसमें, मुदालियर आयोग के द्वारा दिया गया, next, मुदालियर आयोग के द्वारा दिया गया, next, यूजी सी, इन्वेस्ट्री ग्रांट कमिशन के स्थापन कर हुई, 1956 में, clear, आगे हैं महिला सिक्षा के सुधार के लिए समीती बनी थी, उसका नाम था दुर्गावाई देशमूख समीती, क्या नाम था जो महिला सिक्षा के सुधार के लिए बना था, दुर्गावाई देशमूख समीती, जो 1958 में बना था, clear, next, दुर्दर्शन के स्थापना कब तो यह 15 सप्टेंबर 1959 में दुरदर्शन के स्थापना कब हुई 15 सप्टेंबर 1959 में next NCRT के स्थापना कब हुई 1961 में जो NCRT की बुक्सी चलती है comment schools में सभी में तो कब स्थापना हुई इसकी NCRT की 1961 में CVSC की स्थापना कब हुई 1962 में यानि NCRT के स्थापना के एक साल बाद अगला है अगेन महिला सिख्षा के विकास है तू एक समीती गठित की गई थी जिसका नाम है हंसा महता समीती जो 1962 में आये अगला है NUEPA इसकी अस्थापना भी 1962 में की गई नेक्स्ट के विएस केंद्रे विद्याले संगठन इसकी अस्थापना 1963 में की गई अगला है कोठारी कमिशन जिसको भारतिय सिक्षा आयोग भी कहा जाता है यह 1964 से 66 तक माला जाता है इसको अगला है परोस विद्याले खोलने का सुझाब कहां से आया तो यह कोठारी कमिशन के द्वारे दिया गया किसका देन और आẫnपर और जिक्षा सिक्षा निति को देन है जो 1986 में आये था अगला कोठारी कमिशन के रिपोर्ट का सिर्सक का नाम थाOh चुनाथी एवंग नीतिगत आयाम. क्या था कुठारी कमिशन का रिपोर्ट का सिर्षक? रिपोर्ट जो दिया उसमें उसका सिर्षक क्या था? चुनाथी एवंग नीतिगत आयाम. इसको इंगलिस में हम कह रह सकते हैं, challenges of education and dimension of its rules, morality, we can say. नेक्स्ट राष्ट्रे शिक्षानीत यानि NPE की सुर्वात कब हुई? 1968 में. भारतिय बन्य जीवन अधिनियम कब सुरू हुआ? 1972 में. इगनु की अस्थापन कब हुई? 1985 में. जो इंद्रा कांधी निश्टनल ओपन इंवर्स्ट्री है, वो 1985 में इसकी शुडवात की गई. और मानेव संसाधन विकास मंत्राले, M.H.R.D. कब बना? 26. सेप्टेंबर 1985 में. क्लेर, डाष्ट्रे शिक्षानीत, 1986 में भी बनाया है NPE. N.V.S. नबोदे विद्याले संगटन के स्थापना, 1986 में हुई है. और ये देन किसकी है, तो ये 1986 में जो NPE था, उसी से बना है N.V.S. थैंक यू. तो फिर अगले विडियो में, और भी कुछ नई, और भी कुछ नए कुश्टन्स, और उसके उत्तर के शाथ में आऊंगी, आंसर के शाथ आऊंगी, ताकि आप लोग को वेनिफेट हो, देने बाद.